हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो आज की रेसिपी जो मैं शेयर कर रही हूँ, ये मैंने बनाया है gajar ka halwa, जो कि मेरा वन ईयर का बेबी है उसके लिए। सो ये gajar ka halwa जब विंटर्स थे तो उसे बहुत पसंद था और मैं घर पर ही बनाती थी विदाउट शुगर। इसमें शक्कर वगैरह नहीं देती मैं। दो साल के, दो साल से छोटे बच्चों के लिए शक्कर नहीं देना चाहिए, उसके जगह आप गुड़ यूज़ कर सकते हो, वो भी बहुत ज़्यादा नहीं, कभी-कभी के लिए आप दे सकते हो। सो, यहाँ पे देखिए अभी जो सीज़न चल रहा है गर्मियों में तो लाल वाली गाजर नहीं मिलती, तो ये ऑरेंज वाली गाजर है वही मैंने लिया है। और उसको मैं जिस तरह से स्टोर करती हूँ उससे वो ख़राब नहीं होता। आप पानी में उसको इस तरह से साफ़ करके रख दीजिए, ख़राब बिल्कुल नहीं होंगे। तो गाजर को मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है और उसका जो भी फूड होता है वो मैं देसी घी में बनाती हूँ और वो घी भी लाइक हमारे गांव का घर का बनाया हुआ होता है जो मेरी भाभी भेजती हैं, तो वो शुद्ध देसी घी होता है। तो उस वही मैंने यहाँ पे ऐड किया है कुकर में। एंड यहाँ पे अच्छे से ना आपको सौटे करना है, अच्छे से मिक्स करना है, घी में भून लेना है, सो that गाजर में है ना वो जो घी है वो अच्छे से दोनों मिल जाने चाहिए, बहुत अच्छे से भुनना है। तो पाँच मिनट तक मैंने भुना था उसको। एंड then उसके बाद काउ मिल्क मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो बेबी मेरा वन लाइक वन ईयर से ऊपर हो गया, उसको मैं काउ मिल्क पीने के लिए भी देती हूँ और उसका जो खीर वगैरह बनाना हुआ, इस तरह से कुछ बनाना हुआ तो मैं उसमें ही कुक करती हूँ। तो टोटल चार सीटी लगी मुझे। चार सीटी के बाद ये देखिए इतने अच्छे से गाजर जो है वो घुल गया है। अब यहाँ पे और खुले ही इसमें मैं पाँच मिनट कुक कर रही हूँ। जो भी ड्राई फ्रूट अवेलेबल है तो यहाँ पे इसमें काजू, बादाम, फिर से अखरोट जो होता है वो था, पिस्ता था, सब एकदम बारीक मैंने चॉप किया है, एकदम छोटे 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 छोटे। आप देखोगे तो उसको बारीक कट करने के बाद मैंने कूट से कूट भी लिया है ओखली में, और फिर उसके बाद उसको अच्छे से मैंने इसमें मिक्स किया है। और इसको आप या तो बहुत ऐसे लिक्विड भी रख सकते हो या थोड़ा ड्राई भी कर सकते हो, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने ना दो इलायची है उसको भी उसके दाने जो है उसको अच्छे से कूट के इसमें मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे शक्कर आपको नहीं यूज़ करना है, आप मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप मत दीजिए बच्चों को, आ, मीठे का बहुत ज़्यादा आदत मत लगाइए, अदरवाइज़ वो जल्दी ना खाना रिजेक्ट करते हैं। मेरा जो बेबी है उसे मैं कोई भी घर का वेजिटेबल दूँ, खाना दूँ, वो रिजेक्ट नहीं करता और वो कोई भी बाहर का फूड अब तक उसने नहीं खाया है। जो भी मैं बनाती हूँ घर पर ही कुक करके बनाती हूँ। तो डी मार्ट से ना मैंने आप मेरा डी मार्ट का हॉल शेयर किया था, उसमें ये ऑर्गेनिक जैगरी पाउडर जो गुड़ का पाउडर होता है, येलो वाला नहीं, ये ब्राउन कलर का होता है और ये ऑर्गेनिक होता है, यही वाला आप लीजिए, आपको डी मार्ट में इजीली मिल जाएगा। तो ये जैगरी पाउडर है, मैंने डेढ़ चम्मच ऐड किया हुआ है। बहुत ज़्यादा मैं मीठे का आदत उसे शुरू से नहीं लगाई हूँ। जब मेरा बेबी सिक्स मंथ का हुआ था उसके बाद ही मैंने सॉलिड्स फूड उसे देना स्टार्ट कर दिया था। तो मैं फिर भी उसे मीठे का आदत मैंने अब तक नहीं लगाया है। कभी-कभी मैं उसे मीठा बना के दे देती हूँ, लेकिन मैं जैगरी पाउडर ही डालती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा सिंपल सा gajar ka halwa रेडी हो गया। एंड इसे आप भी खा सकते हो, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये गुड़ से बनाया हुआ है। दोनों का टेस्ट मुझे सेम लगता है, इसलिए जब हम अपने लिए भी बनाते हैं तो अब हम इसे गुड़ पाउडर ही डालते हैं। ये पूरा का पूरा मेरा बेबी नहीं खाएगा, इसे मैं मैं अपने लिए और बेबी दोनों हमने खाया था और ये बहुत ही टेस्टी होता है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा, आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। Baby food के लिए और भी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे है और और अपलोड कर रही हूँ मैं, उसके लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और जो भी न्यू मदर्स हैं उनके साथ शेयर कीजिएगा। Thank you.